बम्मम बोले किसा शरधालो जम्मू से कश्मीर खाटी के लिए रवाना हुए आपको उतादी कि से पहले बालटाल का जथार रवाना हो चुका है और अब पहलगाम के जथे को रवाना किया जा रहा है कड़ी सुरक्षे के साथ सुरक्षे वस्ता के अगर मैं बात करूं तो चप्पे चप्पे पर जवानों की तैनाती की गई है और कड़ी सुरक्षे के साथ कानवाई के साथ काफिले को रवाना किया जा रहा है और आप ये साफतोर पर देख सकते हैं लगबग अगर बालटाल क जट्थे की बात करूं तो लगब तीन चालिस के करीब आलटाल का जट्थार रवाना हो चुका है और अब पहलकाम के जट्थे को यानि की काफिले को रवाना किया जा रहा है शड़ालों में काफिले साल बाबा बरफाने के दर्शन नहीं कर पाए लेकिन इस बार वो बाबा बरफाने के दर्शन ज़रूर करेंगे इस बार तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना सचाऊंगी जवान तैनात है और चपपे चपपे पर आपको जवानों की तैनाती जवानों की तैनाती देखने को मिलेगी हर बार जो है वो परिवर्तन देखने को मिलता है शर्डालू को ऐसा क्याना है कि हर बार यात्रा के दुरान जो है वो परिवर्तन देखने को मिलता है और इस बार सुरक्षा मवस्ता जिस तरीके से हमने शर्डालों से बात चित के और उनको क्याना है कि काफी जादा कड़ी किया जा रहा है कड़ी सुरक्षर के साथ कानुए के साथ काफिले को रवाना किया जा रहा है और यह काफिला यानि कि शर्धालू कश्मीर घाटी जाएंगे और उसके बाल बाबा बरफानी के दर्शन करेंगेगे आफी जादा उत्सा जोश उमंग जो है वो शर्धालूं के चहर उपर साफतों पर नज़र आ रही है लगबग आपको संख्या की बात करें तो लगबग दिन बदिन यानि कि हर जोथे में संख्या की बडोतरी जो है वो देखने को मिरी और लाकों के करीब शर्धालूं ने ब बार यात्रा में आएंगे यानि कि हर साल जो है वो यात्रा में आएंगे और बाबा वर्फानी के दर्शन करेंगे क्यामरा परसन शमी थापक के साई शिल्पशामा जमू